Hey everyone, welcome in CLAT Point and let's start today's the Hindu news discussion, जो कि CLAT, AILET, D U L L B, L L M, N L S S A T and other law entrance test आप देंगे, आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। बिना समय गवाए शुरू करते हैं, बढ़ते हैं आगे। ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों से पूछा था एंड इसका जवाब सी जो है आप लोगों ने बिल्कुल सही दिया था। आज मेरा आप लोगों का आप लोगों से एक क्वेश्चन है कि टैक्स के ऊपर जो टैक्स लगता है ना उसे क्या बोलते हैं। फिर से मैं रिपीट करता हूँ हमारा क्वेश्चन, टैक्स के ऊपर जो टैक्स लगता है उसे क्या बोलते हैं। एंड प्लीज़ अगर वीडियो अच्छी लगा करे तो लाइक करा करो, नहीं अच्छी लगा करे तो डिसलाइक किया करो, बट एक चीज़ करके आगे बढ़ा करो जिससे हम लोगों को पता पड़े कि आप लोगों के क्या फीडबैक हैं। आज इवनिंग से हमारा नया बैच स्टार्ट है, क्लैट यूजी विजेता दो हज़ार तेईस जिसका पेपर दिसंबर में है, क्लैट दो हज़ार चौबीस एवेंजर बैच, ये दोनों ही हमारे यूजी के कोर्स हैं। क्लैट पीजी के बच्चे जो इनरोल करना चाहें उनके लिए भी आज शाम से नया बैच स्टार्ट है, क्लैट पीजी अचीवर्स बैच। इन सभी कोर्सेज में इनरोल करने के लिए डिस्क्रिप्शन से आपको हमारी ऐप डाउनलोड करनी है, वेबसाइट विजिट करनी है और जाके स्टोर सेक्शन से इन कोर्सेज में आप इनरोलमेंट कर सकते हैं। ऐप पे ही डेमो क्लासेस भी अवेलेबल हैं एंड हमारी टीम का कॉन्टैक्ट नंबर भी है डिस्क्रिप्शन में। If you have any doubt आप जाइए पता करिए। अब देखो बात करते हैं एडिटोरियल की, तो आज काफ़ी सारे अच्छे आर्टिकल्स निकले हैं हिंदू में और उन सबको हम थोड़ा थोड़ा अच्छे से हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से डिस्कस करेंगे। और एक नई चीज़ भी अभी मैंने ऐड करी है। देखो कभी कभी कोई कोई एडिटोरियल ना ऐसा आता है जो एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट नहीं होता है, बट आपको वो रीडिंग के हिसाब से करना चाहिए क्योंकि पता चले कि क्या चल रहा है देश दुनिया में। तो कुछ कुछ ऐसी चीज़ें भी अब से हम इसमें इंक्लूड करेंगे, उसको छोड़ेंगे नहीं। तो देखिए सबसे पहला आर्टिकल है rewriting the old history for a new India. तो एग्जाम के पर्सपेक्टिव से बहुत कुछ नहीं निकलेगा इसमें, लेकिन हाँ ये अभी ट्रेंडिंग न्यूज़ है, करंट अफेयर में भी है, तो इसको पता होना चाहिए भैया, ठीक है। तो देखो अभी जो क्या है, अभी फ़िलहाल ये हो रहा है कि हमारी जो गवर्नमेंट है वो काफ़ी जगहों पे सिलेबस चेंज कर रही है स्कूल का। तो मेन इसके पीछे जो कारण था ना, पहले बताया जा रहा था, वो ये बताया जा रहा था कि कोविड नाइन्टीन की वजह से जो बच्चे घर में रह गए थे या काफ़ी परेशान थे, तो इस वजह से थोड़ा सा बर्डन कम किया जाए उन लोगों के ऊपर से और कोर्सेज को थोड़ा सा घटाया जाए। लेकिन अब क्या होने में आ रहा है, अब होने में ये आ रहा है कि इतिहास की जो किताबें, हिस्ट्री की जो किताबें हैं, उसमें से काफ़ी सारे चैप्टर्स जो हैं या फिर काफ़ी सारे जो टॉपिक्स जो हैं वो हटा दिए जा रहे हैं अलग अलग पार्ट ऑफ the nation से, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट की बुक्स हों, चाहे वो सी बी एस ई की बुक हों। तो ये सारी चीज़ें जो हैं अभी सामने आ रही हैं और राइटर जो है उसको क्रिटिसाइज़ कर रही हैं। तो वही ये आर्टिकल उन्होंने कहा है। उन्होंने देखो पहले बोला है दो चीज़ें हैं। पहला तो ये है कि यार देखो इन बुक्स के अंदर ना अब थोड़ा डिजिटलाइजेशन किया जा रहा है। क्या डिजिटलाइजेशन किया जा रहा है कि बुक्स के अंदर क्यू आर कोड डाला जा रहा है कि जैसे आप स्कैन करेंगे तो वीडियो आ जाएगी, डिजिटल कंटेंट आप उस बुक्स के थ्रू एक्सेस कर पाएंगे। तो राइटर जो है वो ये वाले पार्ट को काफ़ी प्रेस कर रही है। उन्होंने कहा कि चलो भाई ये बहुत अच्छा है।
ये आप जो काम कर रहे हो इससे अच्छी कोई चीज़ ही नहीं हो सकती। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ आ रही है? This narrative makes a demand upon student to suspend critical thinking about the world around them. ये किस नैरेटिव की बात कर रही हैं? काफ़ी सारे जो टॉपिक्स जो हैं इतिहास की किताब में से, अब ये हिस्ट्री को क्यों चुन रही हैं राइटर, क्योंकि ये खुद हिस्ट्री की टीचर है इसलिए हिस्ट्री की बात कर रही हैं। तो इनका कहना है कि हिस्ट्री में से काफ़ी सारे ऐसे टॉपिक्स जो है ना हटा दिए जा रहे हैं जो कि देश दुनिया में सबको पता होना चाहिए। देखो एक बात तो साफ है कि जब हमारी किताबें लिखी गई थी, एन सी ई आर टी है चाहे कोई भी है, थोड़ा बहुत बायसनेस है नो डाउट, मतलब बहुत सारी चीज़ों को ना शुगर कोट करके लिखा हुआ है और कुछ पार्ट ऑफ हिस्ट्री जो है ना उसमें कवर्ड नहीं है, तो आपको वहाँ पे ऐड करना चाहिए था और जो कुछ चीज़ें ना उसको हटाना नहीं चाहिए था। बाकी राइटर तो ऐसा कह रही है कि भैया आपने जो किया वो बिल्कुल गलत किया। अब यहाँ पे देखिए कुछ एग्जाम्पल इन्होंने कोट किए हैं कि क्या हटाया जा रहा है। तो एक एग्जाम्पल इन्होंने दिया है कि अकबर के द्वारा जो है महाभारत, रामायण, इन सब टेक्स्ट का पर्शियन में ट्रांसलेशन कराया गया था, ये बात किताब में से हटा दी जा रही है। तो इससे क्या होगा कि भैया बंदों के बच्चों के दिमाग में या जो बच्चे हैं जो उसको देख रहे हैं पढ़ रहे हैं उनके दिमाग में अकबर के प्रति एक अच्छी फीलिंग जागृत नहीं हो पाएगी। जो कहा जाता है कि अकबर जो है हर रिलीजन को इक्वल ट्रीट करते थे, तो उस तरीके की चीज़ें फिर समझ नहीं पाएंगे। देखो एक सिंपल सी बात है, इंसान जो है ना बचपन से जो सीखता है वही आगे बढ़ता है। तो बहुत बड़ा माध्यम होता है ये टेक्स्ट बुक जो बचपन से आपको दी जाती है और आप जो है उसके थ्रू अपना नरेटिव बिल्ड करते हैं, आपका जो थॉट प्रोसेस है उसी के थ्रू बिल्ड होता है। एक बात है, जब हम लोग बचपन में किताबें पढ़ते थे और जिन लोगों ने इलेवन ट्वेल्थ में आर्ट्स ले रखी होगी और जो कुछ अलग बुक्स जैसे बिपिन चंद्रा कोई रेफर करता होगा, स्पेक्ट्रम किसी ने देखी होगी, अगर कोई यू पी एस सी की तैयारी करता है तो इन किताबों को देखता है, या फिर आपने कॉलेज में अगर हिस्ट्री की किताब पढ़ी होंगी, जब जाएंगे तब पढ़ेंगे फर्स्ट सेमेस्टर में, तो आप देखेंगे कि जो आपने बिगिनिंग में पढ़ा था ना, बचपन में पढ़ा था, उससे काफ़ी सारी चीज़ें अलग भी दिखती हैं। तो ये तो एक फैक्ट, एस्टेब्लिश फैक्ट था कि हाँ किताबों में थोड़ी सी दिक्कतें थी, लेकिन बहुत सारी चीज़ों को हटाना, ये करना, ये कितना सही है कितना नहीं सही है, ये तो एक अपने आप में डिबेटेबल इशू है। कर्नाटका में अभी पूरा बवाल चल रहा है कि वहाँ के स्टेट बोर्ड की जो बुक्स हैं उसमें एक पर्टिकुलर कम्युनिटी का जो कुछ टॉपिक्स थे वो हटा दिए गए थे, तो उसकी वजह से वो कम्युनिटी जो है वो प्रोटेस्ट कर रही है। तो ये सारी चीज़ें हैं। राइटर देखो फिर यहाँ पे एक और बात बोलती हैं कि एक हमारे बहुत ही प्रोमिनेंट लीडर थे मोहम्मद हबीब, तो इनके द्वारा नाइनटीन फोर्टी सेवन में हिस्ट्री कांग्रेस में कहा गया था कि किताब जो है ना वो ऐसी होनी चाहिए जो पॉइग्नेंट एंड प्रोफेटिक हो। पॉइग्नेंट एंड प्रोफेटिक का मतलब बेसिकली ये होता है कि जो फ्यूचरिस्टिक हो और लोगों को आगे बढ़ाने वाली हो, ऐसा नहीं हो कि लोग आपस में लड़ने लग जाएं किताबों को पढ़ के, लोगों के मन में एनिमिटी भरे। तो ये सारी बातें इन्होंने यहाँ पे कही है कि इस तरीके की बुक्स आज भी होनी चाहिए, लेकिन अब लग रहा है कि ऐसा नहीं होगा। तो ये राइटर जो हैं वो गवर्नमेंट के इस डिसीजन को क्रिटिसाइज कर रही थी। अब बढ़ते हैं आगे, making sense of New Delhi's Taliban rapprochement. अभी देखो क्या हुआ है, मैं यहाँ पे आऊँ ना उससे पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड में लेके आपको चलता हूँ। हमारी गवर्नमेंट जब अफगानिस्तान में तालिबान वाली चीज़ नहीं आई थी ना, तो वहाँ की गवर्नमेंट के साथ बहुत अच्छे रिलेशन मेंटेन करे हुए थे। काफ़ी सारा डेवलपमेंट हमारी सरकार ने वहाँ पे किया था। लेकिन उस समय भी जो जानकार थे ना वो ये चीज़ कहते थे कि क्योंकि जब अमेरिका ने अनाउंस कर दिया था कि हम अफगानिस्तान से लीव कर लेंगे, कि भारत जो है ना वो तालिबान से अपने टाइज बढ़ाने शुरू कर दे। भारत तालिबान से टाइज इसलिए नहीं बनाता क्योंकि भारत और तालिबान की काइंड ऑफ एक राइवलरी है। आपको याद होगा जब हमारा प्लेन हाईजैक हुआ था तो वो अफगानिस्तान की ज़मीन में जाके फिर लैंड कराया गया था, पास्ट में आपको याद हो तो। तो वो उस समय से एक ऐसा है। और दूसरा तालिबान को जो बनाने वाला है वो पाकिस्तानी है और I S I है, तो पाकिस्तान से ये भी है, हम तालिबान को ऐसे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन ही देखते थे। बट जब ये चीज़ होने वाली थी ना तो काफ़ी सारे जानकार कहते थे कि भारत को तालिबान से पैरेलल टॉक्स में आ जाना चाहिए क्योंकि बहुत सारी कंट्रीज ऑलरेडी आ गई थी, पर भारत ने वो चीज़ नहीं करी थी। फिर फाइनली जब अफगानिस्तान से यू एस चला गया तब इंडिया ने तालिबान से बातचीत करना शुरू किया। और अब जो है रिसेंटली आपने देखा कि अफगानिस्तान में जब अभी एक घटना घटी है, दुर्भाग्यपूर्ण घटना, थाउजेंड लोगों की मृत्यु हो गई है, थाउजेंड प्लस लोगों की ड्यू टू अर्थक्वेक, तो भारत ने काफ़ी सारा एड प्रोवाइड किया है। इसके अलावा भारत अब फिर से जो है तालिबान से काफ़ी सारा बातचीत जो है वो स्टार्ट कर रहा है। तो आप पूरा मामला ये एक बैकग्राउंड मैंने आपको दिया है। अभी यहाँ पे क्या आ रहा है, यहाँ पे ये आ रहा है कि आ, भारत ने अभी क्या किया, तालिबान को हम आ, कह सकते हो कि हम परेशान ना करें या तालिबान से हम दुश्मनी ना लें। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में वोट डलने थे कि तालिबान जो है वो गर्ल्स को स्कूल जाना कंटिन्यू कराएं। भारत ने इस वोटिंग से अब्सटेन कर लिया। तो राइटर जो है वो उसको क्रिटिसाइज भी कर रहे हैं, राइटर अपनी कुछ कुछ बातें कह रहे हैं, अपन उस पर नहीं जाते हैं, अपन मुद्दे पे आते हैं। तो देखो भारत की जो है ना फर्स्ट इंडियन फॉरेन पॉलिसी है। हमने रशिया के केस में भी यही किया था कि हमने पहले अपना इंटरेस्ट देखा और हमने अपने वोट्स को अब्सटेन किया। भारत ने तालिबान वाले केस में भी ऐसा क्यों किया, अभी हम उस पर आएंगे। पर कुछ लोग यहाँ पे ये कह रहे हैं कि भारत को एक तरफ भारत जो है पूरे विश्व का लीडर बनना चाहता है और ऐसे सेंसिटिव टॉपिक में हम तालिबान को खुश रखने के लिए या फिर अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ भी नहीं कह रहे हैं, तो ये गलत है। अब हम आ जाते हैं कि भारत ने क्या गलत किया, सही किया, और अगर भारत ने ऐसा किया भी, अब्सटेन भी किया तो क्यों किया। तो देखो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि यार अगर आप भारत का नक्शा देखो तो पाकिस्तान, अफगानिस्तान, इंडिया सब बगल बगल में है। पाकिस्तान के साथ आपकी ऑलरेडी टेंशन हैं, वहाँ पे I S I है, इसके अलावा जो वहाँ की टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन हैं वो तो हैं ही हैं। अब अगर तालिबान भी उनके सपोर्ट में आ जाएगा तो इंडिया भैया टेररिज्म को ही लड़ने में ख़त्म हो जाएगा पूरा, मतलब ख़त्म इन the sense कि हमारा पूरा एनर्जी, हमारा पूरा फंड जो है वो टेररिज्म को ही ख़त्म करने में लगा रहेगा, हमारी सरकार कहीं और ध्यान ही नहीं दे पाएगी। तो भारत चाहता है कि तालिबान जो है वो भारत के अगेंस्ट में ना हो। जम्मू एंड कश्मीर के मसले में देखो पाकिस्तान आवाज़ उठाता रहता है, लेकिन भारत चाहता है कि तालिबान इस मुद्दे पर आवाज़ ना उठाए। पाकिस्तान का एंगल तो मैंने आपको बताया ही। और भारत ने काफ़ी सारा इन्वेस्टमेंट भी किया हुआ है अफगानिस्तान में, और भारत को अफगानिस्तान की काफ़ी ज़रूरत भी होती है, क्योंकि आपको याद होगा कि हमने जो है चाबहार पोर्ट बनाया था तो वो ट्रेड करने के लिए ही बनाया था इन कंट्रीज़ में। अब अगर अफगानिस्तान से आप इतना ओपनली पंगा ले लोगे तो फिर अफगानिस्तान भी आपको दिक्कत करेगा। अफगानिस्तान से मेरे यहाँ पे मतलब है अब तालिबान, क्योंकि तालिबान ही शासन में है। तो ये कुछ ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से इंडिया ने जो है इस पर्टिकुलर मुद्दे पे अपने वोट को अब्सटेन किया, और ये था भारत का इसके पीछे पर्सपेक्टिव। तो ये हमने यहाँ पे जाना। अब एक आर्टिकल आया है, क्या आया है देखो, पाकिस्तान की एक कोर्ट है जिसने पाकिस्तान के एक टेररिस्ट हैं साजिद मीर, इनको पंद्रह साल की जेल भेज दी है। साजिद मीर कौन है यार? ये वन ऑफ the mastermind कहे जाते हैं मुंबई का जो अटैक हुआ था उसके पीछे। मुंबई अटैक से मुझे एक याद है, अभी एक मूवी आई है मेजर, जरूर देखिएगा यार, बहुत अच्छी मूवी है, इसी पे बनी है मुंबई अटैक पे ही, और एक्चुअल कहानी है एक हमारे एन एस जी के कमांडर की, तो जरूर देखिएगा। अब बात करते हैं वापस इस आर्टिकल के ऊपर। तो आपको क्या लग रहा है कि पाकिस्तान के अंदर अचानक से अभी कोई बहुत अच्छा ही आ गई है कि वो ये सब चीज़ें करने लगा है? तो ऐसा नहीं है। देखो एफ ए टी एफ की लिस्ट में ये हैं, अब इनको एफ ए टी एफ की लिस्ट से बाहर निकलना है क्योंकि इकोनॉमी तो वैसे ही कोलैप्स होने वाली है, तो पैसा इनको चाहिए बाहरी कंट्री से। तो एफ ए टी एफ की लिस्ट से बाहर निकलने के लिए जो कुछ पॉइंट्स है उसमें सबसे पहली चीज़ तो यही है ना कि आप टेररिस्ट को प्रोसिक्यूट करो, सपोर्ट ना करो। तो इसी के चलते हुए इनको यहाँ पे पंद्रह साल की जेल दे दी गई है। अब जाके कोई देख थोड़ा रहा है कि भाई जेल में कैसे रख रहे हैं, क्या रख रहे हैं। तो ये हमने कुछ जाना। इसके बाद देखो अगला आर्टिकल जो है बड़ा एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना है, रिग्रेसिव इनह्यूमन। क्या है दुर्भाग्यपूर्ण घटना? देखो यू एस जैसी इतनी बड़ी कंट्री जिसको वेस्टर्न मॉडल कहते हैं, पूरा विश्व कहता है कि वेस्टर्न कंट्रीज की तरह विचारधारा होनी चाहिए, एक बड़ी कंजर्वेटिव विचारधारा निकलती है इनके कंट्री से। इस डिसीजन के बाद यू एस की सुप्रीम कोर्ट ने सिक्स थ्री की मेजोरिटी से ओवरटर्न कर दिया है नाइनटीन सेवेंटी थ्री की ruling Roe versus Wade case को। रो वर्सेस वेड में जो है ना महिलाओं को अबॉर्शन के राइट्स मिलते थे, बट अब यहाँ की कोर्ट ने ये कह दिया है कि महिला don't have abortion का राइट। तो ये हमने यहाँ पे जाना। आ, ऐसे एक केस और है plan Planned Parenthood versus Casey, इसमें भी वहाँ की कोर्ट ने यही कहा था, अबॉर्शन के राइट्स महिलाओं को देने की बात करी थी, बट अभी ये सारे डिसीजन जो है ना ओवरटर्न कर दिए गए हैं वहाँ की सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इन सिक्स थ्री मेजोरिटी। ऐसा कहा जाता है कि अभी वहाँ की सुप्रीम कोर्ट में जो ज़्यादा मेंबर्स हैं ना वो कंजर्वेटिव विचारधारा के हैं और इसीलिए ये चीज़ हुई है। I think इस केस का नाम जो था ना वो डोप्स था, डोप्स वर्सेस समथिंग समथिंग, एक बार uh, आप लोग देख लेना, समथिंग uh, कुछ ऐसा ही था, ठीक है। हाँ, तो अभी देखो एक इसमें एक अच्छी चीज़ भी ये हो रही है कि यू एस की जो काफ़ी सारी कंपनीज हैं और काफ़ी सारे जो अलग अलग स्टेट्स हैं, देखो वहाँ पे क्या ना कुछ स्टेट्स में अभी अबॉर्शन लीगल है, कहीं पे नहीं है, तो उसके चलते हुए जो काफ़ी सारी कंपनीज हैं या फिर जो वहाँ की न्यूयॉर्क जैसे स्टेट्स है वो ये कह रही है कि हम हमारे लोगों को बाहरी स्टेट्स में जहाँ पे अलाउ है वहाँ पे जाके अबॉर्शन कराएंगे और ये राइट देंगे। तो ये वाली चीज़ थी। लेकिन इन सब के अलावा एक बात ये कही जाए कि हर कोई तो इस तरीके की चीज़ों में पहले तो कवर नहीं होगा और जिनके स्टेट में नहीं है हर कोई बाहर जा नहीं पाएगा, तो फिर वो इलीगल तरीके से अबॉर्शन की प्रैक्टिस बढ़ेगी जो कि महिलाओं के हेल्थ के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है।
तो ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पे जानी। It must also alarm Americans that the logic of Dobbs that abortion is not mentioned in the U S Constitution and is not covered by the landmark fourteenth Amendment of eighteen sixty-eight that safeguard liberty. ये कोर्ट ने वहां पे बोला था, तो वही चीज राइटर ने भी कोट किया इस आर्टिकल के अंदर ये बात। फिर राइटर ये भी कह रहे हैं कि भैया आज आपने ये राइट लिया है, कल को आप और राइट भी ले लोगे। तो ये चीजें हमने इस आर्टिकल में जानी। अब भारत के बारे में थोड़ा सा देख लो। भारत के अंदर अबॉर्शन के राइट जो है ना वो medical termination of pregnancy act से गवर्न होते हैं। पहले नाइनटीन सेवेंटी वन का ये एक्ट था, अभी भी वही है, लेकिन दो हज़ार इक्कीस में इसमें कुछ अमेंडमेंट लाया गया था। पहले देखो सिर्फ मैरिड कपल्स के लिए ये अलाउ था, लेकिन अब इसमें जो है नॉन मैरिड कपल्स को भी इंक्लूड कर लिया गया है दो हज़ार इक्कीस के अमेंडमेंट में। ठीक है, पहले बीस वीक्स होता था, अभी क्या है चौबीस वीक्स भी अलाउ किया है, चौबीस वीक्स के बाद भी अलाउ किया है। There are some rules for that. पहले देखो क्या था, अगर आपको बारह वीक्स तक प्रेगनेंसी अबॉर्ट करानी है तो आपको एक जो है मेडिकल प्रैक्टिशनर की परमिशन लेनी होगी, ट्वेंटी वीक्स तक दो की लेनी होगी। बट अब ऐसा हो चुका है कि वन एक मेडिकल प्रैक्टिशनर की आपको ज़रूरत है बीस वीक तक, पहले बारह तक थी, अब बीस तक अगर आपको कराना है तो बस एक ही डॉक्टर से परमिशन ले लो, ठीक है। ट्वेंटी से ट्वेंटी फोर कराना है, दो डॉक्टर से परमिशन ले लो, और अगर ट्वेंटी फोर के प्लस है तो मेडिकल बोर्ड बनेगा। और यहाँ पे फ़ाइन भी है, एक हज़ार रुपये का पहले होता था अगर किसी ने जानकारी दे दी बिना बताए महिला के या ब्रीच किया, और अब जो है एक साल की सज़ा भी इसमें इंक्लूडेड है। तो ये था पूरा ये एक्ट जो अभी फ़िलहाल हमारे देश में है। इवन सुप्रीम कोर्ट ने के एस पुट्टास्वामी केस के अंदर ये कहा था कि भैया under article twenty one womens have right to make reproductive choices of their own. इसके अलावा बहुत सारे ऐसे केसेस आए हैं पास्ट में अभी सुप्रीम कोर्ट के अंदर रिसेंटली, जिसमें महिलाओं को राइट दिया है सुप्रीम कोर्ट ने अपनी प्रेगनेंसी को अबॉर्ट करने के लिए। तो ये था ये पूरा आर्टिकल। एक और आर्टिकल आया है थ्री कैपिटल से रिलेटेड। देखो हुआ क्या था आंध्र प्रदेश के, पहले मैं आपको थोड़ा सा इतिहास पे लेके जाता हूँ। अभी क्या था, पहले हैदराबाद जो है वो ही कैपिटल होती थी, ठीक है, तेलंगाना एंड आंध्र प्रदेश एक ही जगह होती थी। जब अलग हो गए तो आंध्र प्रदेश को दस साल का मोहलत दिया गया कि भैया आप अपनी अलग कैपिटल बना लो, तब तक आपकी कॉमन कैपिटल हैदराबाद रहेगी। तो उस समय ना नायडू साहब वहाँ के जो है चीफ मिनिस्टर होते थे। तो नायडू साहब ने कहा कि हम अमरावती को जो है कैपिटल बनाएंगे। अमरावती में इन्होंने काफ़ी सारा डेवलपमेंट किया। उसके बाद आए सरकार में रेड्डी साहब। रेड्डी साहब ने कहा कि यार अमरावती नहीं, हम बनाएंगे कैपिटल विशाखापट्टनम, अमरावती और कुरनूल में, तीन कैपिटल बनाएंगे हम। विशाखापट्टनम में एग्जीक्यूटिव कैपिटल, अमरावती में लेजिस्लेटिव कैपिटल, कुरनूल में जुडिशियल कैपिटल। ये साउथ अफ्रीका के मॉडल से काइंड ऑफ प्रेरित है। वहाँ की तीन कैपिटल का नाम मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। अब क्या हुआ, अब यहाँ पे ये प्रॉब्लम हुई, ये प्रॉब्लम यहाँ पे देखने को मिल रही थी कि भैया आप तीन कैपिटल बनाओगे ठीक है, लेकिन पहले अमरावती में ऑलरेडी इतना डेवलपमेंट हो चुका है, इतना पैसा खर्च हो चुका है, तो अब वहाँ पे ही आपका जुडिशियल भी पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप है, वहीं पे आपका एग्जीक्यूटिव भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप है, तो अब आप इसको चेंज करके तीन लेके जा रहे हो, तो ये उनको नहीं जम रहा है। तो ये काफ़ी क्रिटिसिज्म हो रहा था। तो इसके ऊपर में फिर वहाँ की हाई कोर्ट ने फैसला दिया कि भैया तीन कैपिटल नहीं बनेगी, अब एक ही कैपिटल बनेगी। लेकिन उसके ऊपर भी जो रेड्डी जी हैं वो अभी कह रहे हैं कि अब बिल ले आएंगे और हम इस चीज़ को ओवरटर्न करेंगे और हम तीन ही कैपिटल बनाएंगे। तो यही यहाँ पे ये आर्टिकल आया हुआ है कि भैया इस तरीके की बातें जो हैं वहाँ पे चल रही हैं, और अगर ऐसा कुछ होगा तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी हो सकता है। जब तक देखो सुप्रीम कोर्ट ओवरटर्न ना करे आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट का वर्डिक्ट, तो इस तरीके का कोई भी कदम उठाना आंध्र प्रदेश की सरकार के द्वारा will be contempt of court. अब आप ये कहोगे कि सर ये क्यों कर रहे हैं तीन साल तीन कैपिटल, जब एक कैपिटल थी तो करने देते हैं। तो देखो हर कोई चाहता है कि कोई भी स्टेट ना उसके किसी काम से जाना जाए, तो अब वो चाह रहे थे कि मैं तीन कैपिटल कर दूंगा तो हमारी पॉलिटिकल पार्टी आगे ज़िंदगी भर सब लोग कहेंगे कि हाँ यार इनके द्वारा तीन कैपिटल किया गया था। देखो तीन कैपिटल बनाने में कोई दिक्कत नहीं है, अच्छी चीज़ है। इससे क्या होता है ना, डिसेंट्रलाइजेशन होता है। जैसे आज की डेट में देखो कहते हैं ना इंडिया का हमारे दो तीन कैपिटल कर देना चाहिए, एक नॉर्थ ईस्ट में कर देना चाहिए, ऐसा कर देना चाहिए। तो उसका फ़ायदा भी है कि जो चीज़ें होती है ना, पावर होती है सेंट्रलाइज्ड होती है, डेवलपमेंट सेंट्रलाइज्ड होता है, सेंट्रलाइज नहीं होता है, डिसेंट्रलाइज होता है। ऐसे यहाँ पे देखो अगर तीन कैपिटल होती तो तीनों भाग यहाँ पे कवर होते, तो हर जगह डेवलपमेंट होता। लेकिन प्रॉब्लम क्या हुई ना कि अमरावती में ऑलरेडी इतना सारा डेवलपमेंट जब आपने कर दिया है, because आपने उसको घोषणा कर दी थी पहले कैपिटल बनेगा, इतना इंफ्रास्ट्रक्चर बना लिया है, तो अब ये सरकारी पैसे का इतना वेस्टेज करने का तो कोई मतलब है नहीं। तो ये चीज़ थी जो पूरा मसला आपके सामने है। एक और मामला आया हुआ है, understanding the Supreme Court verdict on the Zakia Jafri protest petition. देखो हुआ क्या है, जकिया जाफरी जो हैं एक विडो हैं किनकी, लेट कांग्रेस लीडर एहसान जाफरी की। इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में prime minister Narendra Modi ji and कुछ और लोगों के अगेंस्ट में केस फाइल किया था रिसेंटली फिर से, और इसको जो है डिसमिस कर दिया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। देखो क्या था, पहले कहानी पे मैं आ जाता हूँ आपको। ये मामला जो है ना ये है आपका गुलबर्ग सोसाइटी गुजरात का, जब दो हज़ार दो की ये बात है। एहसान जाफरी जो है ना ये उस समय जो है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट शायद नहीं थे, बट उससे पहले रह चुके थे। तो हुआ क्या कि जब लोगों को डर लगा तो काफ़ी सारे लोकल जो हैं वो इनके घर में आके छुप गए, नाइन्टी के आसपास लोकल थे। फिर जब बाहर जब मॉब आई तब इन इन्होंने मॉब को कंट्रोल करने के लिए बाहर निकले, इन्होंने पुलिस वुलिस को फ़ोन किया तो ऐसा बताया जा रहा है कोई हेल्प नहीं मिली, कुछ नहीं मिला। तो फिर इन्होंने मॉब को खुद जाके शांत करने की कोशिश करी तो मॉब ने इनको पकड़ा and then they kill him, और फिर इनकी बॉडी भी आज तक नहीं मिली हुई है। तो उसके बाद जो है ये केस जो है बहुत बार चला है अलग अलग कोर्टों में और उस पर सबको ग्रीन चिट मिल चुकी है, लेकिन अभी फिर से सुप्रीम कोर्ट में इसको फाइल किया गया था और वो डिसमिस कर दिया गया है। अभी हुआ क्या है, तीस्ता सेटलवर्ड, अब सेटलवार्ड जो भी इनका नाम हो, प्रोनाउंसिएशन जो भी हो, तो ये जो लीडर है ना ये सपोर्ट कर रही थी किनको, आपकी जकिया जाफरी जी को, और केस के पीछे इनका भी बहुत बड़ा हाथ था। तो अभी इनको जो है ना पुलिस कस्टडी में ले लिया गया है एक जुलाई तक।
तो ये भी हो रहा है। तो ये पूरा मामला था जो आपको बताना था मुझे, मैंने बता दिया है। एंड let's see आगे क्या होता है इसके अंदर, ठीक है। Shinde move Supreme Court, Uddhav camp says rebels will be disqualified. देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, मैंने आपको बताया था जब टू बाई थर्ड से पार्टी कोई लीव करता है तो फिर डिस्क्वालिफिकेशन नहीं लग पाता है। तो यहाँ पे ना इन्होंने सिर्फ पंद्रह एम एल एस को डिस्क्वालीफाई कर रहे हैं, चाहते हैं डिस्क्वालीफाई करना शिवसेना वाले। ऐसा क्यों? क्योंकि देखो जब अगर इसमें से पंद्रह हो जाएंगे ना तो ये मान के चल रहे हैं उद्धव ठाकरे कि भाई बाकियों को तो वापस ले आएंगे और जो मेन मेन पंद्रह लीडर्स हैं उनको हटा देते हैं, और जिससे फिर टू बाई थर्ड वाली चीज़ भी नहीं जाएगी और वन फोर्टी फाइव का आंकड़ा भी हमारे हाथ में रहेगा। देखो एक्चुअली अभी महाराष्ट्र कोलिशन गवर्नमेंट कैसे वर्क कर रही है, शिवसेना के total thirty seven plus nineteen M L As हैं जो कि फिफ्टी सिक्स होते हैं, एन सी पी के फिफ्टी फोर एम एल एज हैं, कांग्रेस के फोर्टी फोर एम एल एज हैं, and if I am not wrong B J P के पास इकलौती ऐसी पार्टी जिसके पास हंड्रेड प्लस थे, वन जीरो फाइव के आसपास थे। तो अब क्या है, अगर ये थर्टी सेवन यहाँ पे छोड़ देंगे ना तो आप ये देखो one seventy five minus thirty seven one thirty eight हो गया, मेजोरिटी ही नहीं है, सरकार गिर जाएगी। तो ये प्रॉब्लम है जो सामने आ रही है। अब क्या हो रहा है, अब यहाँ पे देखिए क्या सोच रहे हैं कि इनको जल्दी से डिस्क्वालीफाई कर देते हैं जिससे कि फिर टेस्ट करा लेंगे। और देखो जो स्पीकर होता है वो तो रनिंग गवर्नमेंट का ही होता है, ये तो आपको पता ही है, तो प्रोसेस स्लो और ये सब चीज़ें तो होती रहती हैं। अब क्या है, सुप्रीम कोर्ट में मैटर जाएगा तो सुप्रीम कोर्ट डिस्क्वालीफाई करने को मना कर देगी, क्योंकि इनके पास यार टू बाई थर्ड मेजोरिटी है। एंड अब तो ये कहा जा रहा है कि थर्टी सेवन से भी ज़्यादा हो चुके हैं, फोर्टी वन फोर्टी तक आ चुके हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जो हमने जानी इस पर्टिकुलर आर्टिकल में। देश दुनिया में क्या हो रहा है पता होना चाहिए, इसलिए मैंने यहाँ पे कवर किया है। S P loses its Azamgarh and Rampur base station in bypolls. तो उत्तर प्रदेश में सपा सपा के जो गढ़ थे वहां पे बी जे पी जीत गई है। दिल्ली के अंदर राजेंद्र नगर आम आदमी पार्टी अगेन विजेता रही है। त्रिपुरा में काफ़ी सारी सीट्स पे बी जे पी जीती है, और ये आपकी आंध्र प्रदेश थी तो इसमें Y R Y S R C P जीती है। China upgraded fire power on L A C. तो एक जो है अभी रिसेंटली रिपोर्ट आई है जिसमें ये कहा जा रहा है कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के ऊपर जो है चाइना ने काफ़ी सारा डेवलपमेंट कर लिया है। वेस्टर्न सेक्टर में स्पेशली लॉन्ग रेंज आर्टिलरी वहाँ पे सेटअप कर रखी है, रॉकेट सिस्टम सेटअप कर रखा है, एयर डिफेंस सिस्टम वहाँ पे सेटअप कर रखा है, रनवेज जो है वो एक्सपेंड कर रखे हैं, फाइटर एयरक्राफ्ट तैनात कर रखे हैं। तो ये सब चाइना के द्वारा किया गया है एल ए सी के ऊपर। एल ए सी क्या है, देखो L A C is a fictional line. India बोलता है हमारी ये है, चाइना बोलता ही नहीं हम तो भाई कुछ और मानते हैं। जबकि एल ओ सी जो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में लाइन है वो दोनों ही गवर्नमेंट के द्वारा एक्सेप्टेड लाइन है। हमारा देश जो है एल ए सी के लिए हम मानते हैं भाई हमारी यही है, लेकिन चाइना जो है एल ए सी के लिए कुछ और बोलता है, क्योंकि अभी तक इस एल ए सी को लेकर एग्रीमेंट नहीं हुआ हुआ है। जबकि एल ओ सी में दोनों ही कंट्रीज ने अपनी आप कह सकते हो कि सहमति भरी हुई है कि हाँ भाई ये बॉर्डर है, हम दोनों कंट्रीज मानते हैं। तो ये चीज़ थी।
Russia strikes Kyiv at G seven summits open. तो देखिए अभी क्या है, जी सेवन समिट्स चल रही है और उसी के जस्ट पैरेलल में रशिया ने अटैक कर दिया है काइव के ऊपर, जो कि कैपिटल है कहाँ की, आपकी यूक्रेन की। तो ये न्यूज़ थी। इसके अलावा स्पोर्ट्स एक न्यूज़ आई है कि रणजी ट्रॉफी इस बार जो है वो मध्य प्रदेश ने जीती है। रणजी ट्रॉफी क्रिकेट का एक खेल है, one of the prominent trophy in Indian domestic circuit, जिसको मध्य प्रदेश ने जीत लिया है। तो ध्यान रखिएगा, एग्जाम में आ जाए कहीं तो लिख देना यार। तो ये था हमारा आज का सेशन, I hope आपको अच्छा लगा। एक बार रिवाइज कर लेते हैं। Madhya Pradesh keep its date with maiden Ranji Trophy glory, Russia strikes Kyiv as G seven summit, China upgraded fire power on L A C, S P loses its Azamgarh and Rampur base station in bypolls. हमने महाराष्ट्र का ये मामला देखा। Then हमने ये जकिया जाफरी का जो प्रोटेस्ट पिटीशन था वो देखा, तीन कैपिटल वाला मामला देखा। Then अभी हमने यहाँ पे देखा रिग्रेसिव इनह्यूमन, ये जो सुप्रीम कोर्ट का यू एस का वर्डिक्ट है उससे रिलेटेड मामला है। Then हमने यहाँ पे कुछ एक आर्टिकल देखा regarding Sajid Mir, and then हमने अफगानिस्तान वाला मसला देखा। और सबसे पहले हमने ये जो किताब में चीज़ें काफ़ी सारी चेंज हो रही हैं, सिलेबस में काफ़ी सारी चीज़ें चेंज हो रही हैं, इसके बारे में देखा। तो ये था हमारा सेशन, I hope आपको अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय हिंद, जय भारत।